मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मेस रासी वालों का आजी का दिन यणी की 21 दिसंबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा आने वाले शमय के दोरान आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा मित्रों इस वीडियों के अंत में आपके आने वाले शमय का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखे मित्रों आने वाले शमय के दोरान अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ज्यादा बिहतर और शांदार है मित्रों आने वाले शमय के दोरान अगर आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मुलाकात करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपका प्रेम संबंध बहुत ज्यादा रोमांचक और बेहतर होगा आने वाले शमय के दोरान आपके प्रेमी या आपके प्रेमिका का साथ उनका सपोर्ट आपको बहुत ज्यादा मिलेगा लेकिन आने वाले शमय के दोरान अगर आप अपने बेपार अपने बेबसाई में कोई भी पडिवर्तन कोई भी बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले अपने सेह कर्मी अपने कर्मचाडियों के साथ आपको वार्ता लाप करना होगा क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने कामकाज अपने बेपार बेबसाई में कोई भी पडिवर्तन करते हैं कोई भी बदलाब करते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपका कामकाज आपका काल्डिय छित्र बहुत जयादा खराब होगा मित्रों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक छात्र हैं बिद्धियार्थी हैं तो आने वाले शमय के दौरान अपने पढ़ाई लिखाई के छित्र में अगर आप लापडबाही करते हैं अगर आप अपने पढ़ाई लिखाई के छित्र में कोई भी जल्दिबाजी करते हैं तो आने वाले शमय के दौरान आपके समय का साथ आपके समय का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय के दौरान आपके लिए अनोखा टोटका भग्यसाली रंग और भग्यसाली अंक क्या है मित्रों आने वाले समय के दोरान अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आपको करना क्या है कि काले घोरे की नाल से बना छला आपको पहनना होगा अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत जियादा बिहतर और सांदार होगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान आपके लिए भाग्य साली रंग है काला और नीला आपके लिए भाग्य साली अंक है सात यनी की सेबन तो यही था आपके आने वाले शमय कारासी फल तो इस बेडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें इस बेडियो को आप हर जगह से अर कर दें ताकि आपके संपर्क में जो भी लोग हो वो इस बेडियो को देखें और अपने आने वाले शमय को बेहतर और शांदार बना सकें धन्यवाद